जय हिंद दोस्तों, welcome to today exam classes. दोस्तों इस वीडियो में हम राजस्थान SIभर्ती परीक्षा के एग्जाम में बार बार रिपीट होने वाले 25 ऐसे मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन आंसर याद करेंगे जो आपके राजस्थान SIभर्ती परीक्षा के नए पैटर्न पर आधारित हैं। अगर दोस्तों आप भी राजस्थान SIभर्ती परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और इन सभी 25 प्रश्नों को जरूर याद करें, क्योंकि दोस्तों ये सभी प्रश्न हैं जो बार-बार राजस्थान SIभर्ती परीक्षा, रीट और आरएस जैसे एग्जाम में भी पूछे जाने वाले क्वेश्चन हैं। इसलिए दोस्तों इन सभी सवालों को आप जरूर याद करें। और दोस्तों हमेशा की तरह इस वीडियो के लास्ट में एक सवाल अभ्यास के तौर पर आपसे भी पूछेंगे, जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है। इसलिए दोस्तों इन सभी सवालों को आप पहले जरूर याद करें। तो चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, अकबर ने जिस मनसबदारी प्रणाली को लागू किया है वो किस देश में प्रचलित प्रणाली से उधार ली गई प्रणाली है? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी, यानी अकबर ने जिस मनसबदार प्रणाली को लागू किया है वो मंगोलिया देश से ली गई एक प्रचलित प्रणाली से उधार ली गई प्रणाली है। किस देश से? मंगोलिया देश से। और अकबर ने मनसबदारी प्रणाली कब शुरू की थी? वो की थी 1575 ईस्वी में है वो मनसबदारी प्रणाली शुरू की थी, जो मंगोलिया देश से उधार ली गई एक प्रणाली थी। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस मुगल सम्राट ने राजा राम मोहन राय को अपने दूत के रूप में लंदन भेजा है? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी मुगल सम्राट अकबर द्वितीय हैं जिन्होंने राजा राम मोहन राय को 1830 ईस्वी में अपने दूत के रूप में लंदन भेजा था। कब भेजा था? 1830 ईस्वी में। और किसने भेजा था? मुगल सम्राट अकबर द्वितीय ने। और किन को भेजा था? राजा राम मोहन राय को अपने दूत के रूप में लंदन शहर में भेजा था। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन के स्वाधीनता संग्राम का प्रतीक क्या था? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का स्वाधीनता का संग्राम का प्रतीक है वो कमल और रोटी थी। क्या थी? अठारह सौ सत्तावन के स्वाधीनता के संग्राम का प्रतीक कमल और रोटी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समाचार पत्र इंडियन ओपिनियन के संस्थापक कौन थे? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन डी, यानी समाचार पत्र इंडियन ओपिनियन के संस्थापक हैं वो नेताजी सुभाष चंद्र बोस थे। कौन थे? समाचार पत्र इंडियन ओपिनियन के संस्थापक सुभाष चंद्र बोस।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन डी यानी रामकृष्ण मिशन की स्थापना है वो स्वामी विवेकानंद जी ने की थी। किसने की थी रामकृष्ण मिशन की स्थापना? स्वामी विवेकानंद ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस शासक ने सिंचाई तथा लोक निर्माण कार्य पर व्यापक ध्यान दिया था? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी यानी फिरोज तुगलक हैं, जिन्होंने सिंचाई तथा लोक निर्माण कार्य पर पर्याप्त ध्यान दिया था। किसने दिया था? फिरोज तुगलक ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थानी चित्रकला का सबसे पहले वैज्ञानिक विभाजन किसने प्रस्तुत किया था? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए यानी आनंद कुमार स्वामी हैं, जिन्होंने राजस्थानी चित्रकला का सबसे पहले वैज्ञानिक विभाजन है वो अपनी पुस्तक राजपूत पेंटिंग्स नामक पुस्तक में 1916 में प्रथम वैज्ञानिक विभाजन प्रस्तुत किया था। किसने किया था? अपनी पुस्तक का नाम क्या है? राजपूत पेंटिंग्स। और किसने किया था? आनंद कुमार स्वामी ने, जिन्होंने राजस्थानी चित्रकला का सबसे पहला वैज्ञानिक विभाजन किया था। और कब किया था? साल 1916 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुप्त शासकों की सरकारी दर भाषा क्या थी? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन डी यानी गुप्त शासकों की जो सरकारी भाषा थी वो थी संस्कृत भाषा। कौन सी भाषा थी गुप्त शासकों की सरकारी भाषा? संस्कृत भाषा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोपाल कृष्ण गोखले ने कांग्रेस के किस अधिवेशन में अध्यक्षता की थी? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी यानी गोपाल कृष्ण गोखले जो महात्मा गांधी जी के राजनीतिक गुरु थे, उन्होंने साल 1905 ईस्वी में कांग्रेस के बनारस अधिवेशन की अध्यक्षता की थी। किसकी की थी? 1905 में जो बनारस में कांग्रेस अधिवेशन हुआ था उनमें गोपाल कृष्ण गोखले ने अध्यक्षता की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने प्रसिद्ध चटगांव शस्त्रागार दावे को आयोजित किया था? दोस्तों ये सवाल है जो काफी इंपॉर्टेंट सवाल है, ये आईएएस के एग्जाम में भी पूछा गया था सवाल था। सवाल क्या एक बार फिर से देख लीजिए, निम्नलिखित में से किसने प्रसिद्ध चटगांव शस्त्रागार दावे को आयोजित किया था? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी यानी चटगांव रिपब्लिकन आर्मी के सबसे बड़ा नेता सूर्य सेन है, जिन्होंने 18 अप्रैल 1930 को हथियारों से लैस होकर अधिकारियों ने चटगांव शस्त्रागार पर आयोजित आक्रमण किया था। किसने किया था? वो क्या था? सबसे बड़ा नेता सूर्य सेन ने। और कब किया था? 1930 में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, केसरो या पाट केशोराय पाटन चीनी मिल्स किस जिले में स्थापित की गई हैं? तो दोस्तों राजस्थान के बूंदी जिले में केशोराय पाटन चीनी मिल्स हैं वो स्थापित की गई थी। और ये मिल है कब स्थापित की गई थी? वो सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में केशोराय पाटन चीनी मिल स्थापित की गई थी, जो राजस्थान की प्रथम सहकारी क्षेत्र की चीनी मिल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत छोड़ो आंदोलन कहाँ से शुरू हुआ था? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी, यानी 8 अगस्त 1942 में मुंबई के गवालिया टैंक मैदान से भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत हुई थी। कहाँ से हुई थी? बम्बई के गवालिया टैंक मैदान से साल 8 अगस्त 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत हुई थी। और इसी दौरान गांधी जी ने एक नारा दिया था, करो या मरा का। कौन सा नारा दिया था? करो या मरो का नारा है वो भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान महात्मा गांधी जी ने दिया था। कब दिया? साल 1942 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान में उल्लेखित बजट को कहा क्या जाता है? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी, यानी संविधान के अनुच्छेद 112 में बजट के लिए वार्षिक वित्तीय वार्षिक वित्तीय विवरण शब्द का उल्लेख किया गया है। संविधान में उल्लेखित बजट को क्या कहा जाता है? वार्षिक वित्तीय विवरण। और किस अनुच्छेद में? 112 अनुच्छेद में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीकानेर का ऊंट महोत्सव किस माह में आयोजित किया जाता है? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी, यानी बीकानेर में ऊंट महोत्सव है वो जनवरी माह में आयोजित होता है। कहाँ बताएं? जनवरी माह में बीकानेर में ऊंट महोत्सव आयोजित होता है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, सार्क सम्मेलन किस उद्देश्य से आरंभ किया गया था? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए, यानी सार्क सम्मेलन है जो क्षेत्रीय सहयोग के उद्देश्य से आरंभ किया गया था। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, अकबर ने हिंदुओं के ऊपर से जजिया कर कब हटाया था? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी, यानी अकबर ने साल 1564 ईस्वी में हिंदुओं के ऊपर से जजिया कर है वो हटाया था। कब हटाया था जजिया कर? साल 1564 ईस्वी में। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय इतिहास में स्वर्ण युग किस काल के लिए प्रयुक्त होता है? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए, यानी भारतीय इतिहास में स्वर्ण युग है वो गुप्त काल के लिए प्रयुक्त होता था।
अगला सवाल है, हिंदू हिंद यूनानी शासकों के बारे में जानकारी का मुख्य स्रोत क्या है? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी, यानी हिंद और यूनानियों के शासकों के बारे में जानकारी का मुख्य स्रोत हैं वो सिक्के हैं, यानी हिंद यूनानियों के द्वारा जो सिक्के बनाए गए थे उनके बारे में जानकारी प्राप्त करने का मुख्य स्रोत हैं वो उनके द्वारा बनाए गए सिक्के ही हैं। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, शेरशाह सूरी का अंतिम अभियान किस शासक के विरुद्ध था? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी, यानी कालिंजर शासक के खिलाफ शेरशाह सूरी का अंतिम अभियान था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पानीपत के तृतीय युद्ध में मराठा सेना का सेनापति कौन था? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन डी, यानी सदाशिव राव भाऊ हैं जो पानीपत के युद्ध में मराठा सेना का सेनापति था। कौन था? सदाशिव राव भाऊ। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा एक क्षेत्र अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से प्रभावित नहीं था? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी, यानी चित्तौड़ है जो एक क्षेत्र ऐसा था जो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से प्रभावित नहीं था। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदुस्तान गदर पार्टी की स्थापना किस वर्ष में की गई थी? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी, यानी साल 1913 में हिंदुस्तान गदर पार्टी की स्थापना की गई थी। तो दोस्तों ये थे 25 मोस्ट इंपॉर्टेंट जीके के क्वेश्चन जो आपके राजस्थान SIभर्ती परीक्षा के एग्जाम पर न्यू पैटर्न पर आधारित थे। और दोस्तों अब इस वीडियो के लास्ट में एक अभ्यास सवाल है जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है। तो दोस्तों आज का अभ्यास सवाल है, लाल व पीली मिट्टी किस फसल के लिए उपयुक्त मिट्टी है? तो दोस्तों ऑप्शन नंबर ए है गेहूं और बाजरा, ऑप्शन नंबर बी है मूंगफली और कपास, ऑप्शन नंबर सी है सरसों और गन्ना और ऑप्शन डी है कपास और सरसों। इनमें से कौन सा ऑप्शन सही है वो आप कमेंट में ज़रूर लिखकर बताइए। कौन सा सवाल है एक बार फिर से देख लीजिए, लाल व पीली मिट्टी किस फसल के लिए उपयुक्त मिट्टी है। और दोस्तों हम मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।